सरकार ने पहली बार जमू कश्मीर में लिथियम और सोने के बंडार पाए हैं खान मंतराले को डियासी जिले के सलाल हैमानी इलाके में करीब 69 लाक टन लिथियम का बंडार मिला है 62 सेंटरल जिलोजिकल प्रोग्रामिंग बोर्ड की बैठक के दौरान 15 अन्य संसादनों वाली भूवे ग्यानिक रिपोर्ट और 35 भूवे ग्यानिक ग्यापनों के साथ ये रिपोर्ट संबंदित राज्य सरकारों को सौपी गई है इने 55 खनीज ब्लॉकों में से 5 ब्लॉक सोने से संबंदित हैं और अन्य ब्लॉक पोटाश, मैलिट बैनम, बेस मेटल आधी वस्तों से संबंदित हैं ग्यारा राज्य, जम्मू और कश्मीर, आंद्यपरदेश, हतिसगड, गुजराज, जारखन, करनाटका, मद्यपरदेश, ओडिशा, राजिस्तान, तमिलनाडू और तिलांगनाज में फैले हुए हैं ये ब्लॉक भारतिय भुवे ग्यानिक सर्वेक्षन की और से 2018-19 से अब तक के फील्ड सीजन में किये गए कारियों के अधार पर तयार किये हैं इनके अलावा 7,897 मिलियन टन के कुल संसादन वाले कोईले और लिग नाइट की 17 रिपोर्टे भी कोईला मंत्राले को सौपी गई हैं बैठक के दोरान विबिन विश्यों और हस्तक शेप शेतरों जिसमें GSI संचालित होता है पर साथ प्रकाशन भी जारी किये गए हैं बैठक के दोरान आगे में फिल्ड सीजन 2023-24 के लिए प्रस्तावित वार्शिक कारेकरम भी प्रस्तुत किया गया है और चर्चा की गई है 2023-24 के दोरान GSI ने 12 समुंदरी खनीज जाच परियोजनाव सहित 318 खनीज अन्वेशन परियोजनाव सहित 966 कारेकरमा को शुरू करने की योजना बनाई है इस वीडियो में के अवल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं देखने हो झाल